नमस्कार। कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक, प्रश्न पहले का तीसरा भाग हम करने जा रहे हैं। हमें दो बिंदु दिए गए हैं, ए कोमा बी और दूसरा है minus A comma minus B. हमें इन दोनों के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। तो देखो बच्चों, एक बिंदु है माइनस ए माइनस बी और एक बिंदु है ए कोमा बी। इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी हमें ज्ञात करनी है। ठीक है, मान लेते हैं इस बिंदु का नाम है P, इस बिंदु का नाम है Q। तो दूरी सूत्र के अनुसार दूरी किसके बराबर होती है? Root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर के बराबर होती है। तो हमें पता है दूरी कौन सी है, P और Q के बीच की दूरी, यानी कि इसको बोलेंगे PQ, यह बराबर होगा रूट। देखो बच्चों, इसको x one Y one मानो, इसको x to Y to मानो। ठीक है बेटा, तो इसको x one Y one माना, इसको x to Y to माना। तो देखो x to, x to है minus A minus x one, x one है A one minus A sorry का होल स्क्वायर प्लस, देखो वाई टू, दूसरा बिंदु है ये, पहला बिंदु है ये, वाई टू होगा दूसरे बिंदु में वाई वाला निर्देशांक जो कि है minus B minus Y one, पहले बिंदु में वाई वाला निर्देशांक, यहाँ पे कोमा है एक, वाई वाला निर्देशांक, ये सॉरी कोमा ही तो था, ये, ये जो है ये वाई वाला निर्देशांक जो कि है B। Root minus A minus A का whole square minus minus plus A plus A होता है टू ए, साथ में साइन माइनस का माइनस टू ए का होल स्क्वायर प्लस, इसी प्रकार से minus B minus B minus minus plus B plus B होता है टू बी, साथ में साइन माइनस का इसका होल स्क्वायर बराबर फिर से रूट माइनस का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर चार, ए का स्क्वायर होगा ए स्क्वायर। इसी प्रकार से बच्चों यहाँ पर माइनस का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर होगा चार, बी का स्क्वायर होगा बी स्क्वायर। अब बच्चों कई बच्चे क्या करते हैं यहाँ पर चार ए स्क्वायर प्लस चार बी स्क्वायर को आठ ए बी स्क्वायर लिख देते हैं। वो गलत है। वो गलत इसलिए है क्योंकि ए स्क्वायर वाली रकम बी स्क्वायर वाली रकम में ऐड नहीं हो सकती, क्योंकि ये समान लाइक टर्म्स नहीं है, समान पद नहीं है। ठीक है, इसके पीछे ए स्क्वायर है, इसके पीछे बी स्क्वायर है, ये आपस में प्लस या माइनस नहीं हो सकते। दूसरी बात, कई बच्चे क्या करते हैं, रूट चार ए स्क्वायर का रूट चार ए स्क्वायर का रूट दो ए लिख देते हैं और यहाँ पर चार बी स्क्वायर का रूट दो बी लिख देते हैं। वो भी गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि जब इन दोनों संख्याओं के बीच में प्लस का निशान है तो हम इनको रूट से बाहर नहीं ला सकते। यदि यहाँ गुना होता फिर अभाज्य गुणन खंडन से इनको बाहर लाया जा सकता था, परंतु इनके बीच में प्लस है इसलिए इनमें से या इसमें से कोई भी रकम बाहर रूट के नहीं जा सकती। तो हमारा जो उत्तर है ना तो ये रूट से बाहर आ सकता है ना प्लस माइनस हो सकते हैं, इसका मतलब यही हमारा उत्तर है। पी क्यू दूरी किसके बराबर है, चार ए स्क्वायर रूट के अंदर चार ए स्क्वायर प्लस चार बी स्क्वायर, इसका रूट इकाई के बराबर। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से यह प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाकी वीडियोस को भी वहाँ पर देखकर इन प्रश्नों को समझ सकते हैं। धन्यवाद।